हेलो दोस्तों, welcome to your channel Pariksha dot com. Easy to understand, easy to learn. दोस्तों, आज हम abstract algebra का एक प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे जो कि iit jam 2020 में सेक्शन सी से पूछा गया है। दोस्तों, क्वेश्चन का जो सेटअप है ना, बहुत ही शानदार है। अगर आपका group theory का बेस क्लियर है तो ये क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अगर नहीं भी है कोई दिक्कत नहीं, वीडियो का एंड तक देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए प्रॉब्लम में क्या क्या इंफॉर्मेशन गिवन है। जी एक ग्रुप है ऑफ ऑर्डर 57, यानी जी एक ग्रुप है जिसका ऑर्डर 57 है, जो कि साइक्लिक नहीं है, which is not cyclic. तो G not cyclic. Next, G contains a unique subgroup H of order G, यानी H एक सब ग्रुप है G का जिसका ऑर्डर है 19। देखिए ये सब ग्रुप यूनिक है, यानी 19 ऑर्डर का और कोई सब ग्रुप G के पास नहीं है। अब देखिए G एक ग्रुप है, H उसका एक सब ग्रुप है। अब आपको क्या पूछा गया है? आपको पूछा गया है कि उस G का ऑर्डर निकालो जो G minus H में है, यानी इस पोर्शन में है। तो चलिए निकालते हैं। देखिए G कोई एक फाइनाइट ग्रुप है, यानी मान लीजिए G का ऑर्डर n है। अब A कोई एक एलिमेंट है G के अंदर, ठीक है। Then order of A, ये यानी एलिमेंट का जो ऑर्डर है वो G का ऑर्डर को, मतलब ग्रुप का ऑर्डर को डिवाइड करेगा, यानी order of A divides n। अब देखिए G का ऑर्डर क्या है, G का ऑर्डर है 57। तो एक 57 का क्या क्या डिवाइजर है, 1 है, 3 है, 19 है और 57। तो अब हमारा एलिमेंट का ऑर्डर क्या क्या हो सकता है, एक हो सकता है 1, हो सकता है 3, हो सकता है 19 और 57 भी हो सकता है। ये है हमारा पॉसिबल ऑर्डर, किसका, हमारा जो एलिमेंट है G के अंदर। अब हमारा एक रिजल्ट काम आएगा। रिजल्ट क्या है, रिजल्ट है कि मान लीजिए G एक फाइनाइट ग्रुप है जिसका ऑर्डर मान लीजिए n है, तो ये G cyclic होगा if and only if there exist an element A in G such that order of A equals to n होगा, यानी G साइक्लिक होगा इफ एंड ओनली उस G के अंदर एटलीस्ट एक एलिमेंट हमको मिलेगा जिसका ऑर्डर G का ऑर्डर से सेम होगा। तो आप बोलिए हमारा जो G है क्वेश्चन में, G का ऑर्डर क्या 57 हो सकता है? नहीं। क्यों? अगर G का ऑर्डर 57 हो गया तो हमारा जो ग्रुप है वो साइक्लिक हो जाएगा, मगर हमारा ग्रुप क्या है? नॉन साइक्लिक। तो इस ग्रुप में 57 ऑर्डर का कोई एलिमेंट हमें नहीं मिलेगा, तो हमारा ऑर्डर 57 नहीं होगा। नेक्स्ट, क्या उस एलिमेंट का ऑर्डर 1 हो सकता है? अब आप जानते ही होंगे किसी भी ग्रुप में एक ऑर्डर का एक ही एलिमेंट होता है, वो क्या होता है? वो होता है आइडेंटिटी एलिमेंट। इसका ऑर्डर क्या है? 1। हमें जो एलिमेंट का ऑर्डर निकालना है वो कहां पर है? वो इस पोर्शन में है, यानी G माइनस एच में है। अब देखिए H सब ग्रुप है किसका? G का। और आप जानते ही होंगे G और H का जो आइडेंटिटी एलिमेंट है वो सेम है, यानी G का जो आइडेंटिटी है H का जो आइडेंटिटी है वो एक ही है। तो अब बताइए आइडेंटिटी किस पोर्शन में है? ऑब्वियसली आइडेंटिटी इस पोर्शन में है, बट हमें निकालना है इस पोर्शन का एलिमेंट का ऑर्डर। तो हमारा जो एलिमेंट है उसका ऑर्डर 1 नहीं हो सकता है, तो 1 भी नहीं होगा। अब देखिए सब ग्रुप H, इसका ऑर्डर क्या है? सब ग्रुप H का ऑर्डर है 19, और 19 का डिवाइजर क्या है? 1 है और 19 है। तो H में किस किस ऑर्डर का एलिमेंट मिलेगा? 1 ऑर्डर का और 19 ऑर्डर का। अब 1 किसका ऑर्डर है? 1 है आइडेंटिटी का ऑर्डर। तो H में बाकी सारे एलिमेंट का ऑर्डर क्या हो गया? 19 हो गया। अब देखिए ये सब ग्रुप क्या है? यूनिक है। तो ग्रुप में जितने 19 ऑर्डर का एलिमेंट है वो सारे के सारे H में ही है। तो G माइनस एच में कोई भी 19 ऑर्डर का एलिमेंट नहीं मिलेगा। तो अब G माइनस एच में एक ऑर्डर का एलिमेंट नहीं है, 19 ऑर्डर का एलिमेंट नहीं है और 57 ऑर्डर का एलिमेंट भी नहीं है। तो G माइनस एच में यानी इस पोर्शन में जो एलिमेंट है
उन सब का ऑर्डर तीन है।
अच्छा एक चीज देख लीजिए, इस ग्रुप का ऑर्डर क्या है? ग्रुप का ऑर्डर है 57। इसको हम क्या लिख सकते हैं? 3 इंटू नाइनटीन। अब एक रिजल्ट है, रिजल्ट क्या है?
कि अगर कोई ग्रुप का order P into Q form में है, जहां पर P और Q prime to each other, और P डिवाइड्स, अच्छा P लेस देन Q है, अगर P डिवाइड्स Q माइनस वन, यानी P अगर Q माइनस वन को डिवाइड करता है तो Q ऑर्डर का, यानी जो इनमें से बड़ा है उस ऑर्डर का ग्रुप में फाइव क्यू एलिमेंट है। अगर कोई ग्रुप है जिसका order P into Q form में है, जहां पर P और Q both prime to each other and P is less than Q, then अगर P डिवाइड करता है Q माइनस वन को तो Q ऑर्डर का ग्रुप में फाइव क्यू एलिमेंट मिलेगा। तो इस ग्रुप में कितने एलिमेंट मिलेगा? 19 ऑर्डर का, फाइव नाइनटीन। ये फाइव क्या है? ऑयलर फाइव फंक्शन, इसका फाइव नाइनटीन क्या होगा? 18 होगा। तो अब देखिए ग्रुप में 19 ऑर्डर का 18 एलिमेंट है। अब प्रॉब्लम में देखिए H का ऑर्डर क्या है? H का ऑर्डर है 19, एक एलिमेंट हो गया आइडेंटिटी, बाकी कितने एलिमेंट बच गया? 18। तो वो 18 एलिमेंट किस ऑर्डर का होगा? 19 ऑर्डर का होगा। तो आप इस तरीके से भी देख सकते हैं। तो कितना अच्छा सा रिजल्ट है। आई होप आपको ये सोल्यूशन समझ में आ गया होगा। अगर नहीं भी आता है, कोई डाउट है तो ज़रूर कमेंट कीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे ही आपके लिए वीडियो बनाता रहूं तो वीडियो को लाइक कीजिए, आपके फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर कीजिए और subscribe to our channel Pariksha dot com. Thank you.